नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट को कवर करेंगे जिन्होंने अपने climatechange के ऊपर काफ़ी रिसर्च करके ये सिद्ध किया कि Humans Beings ही रिस्पॉन्सिबल हैं climatechange के लिए। मुख्यतः इनका जो रिसर्च था वो Antarctica में हुआ था। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये साइंटिस्ट कौन है, इन्होंने क्या स्टडी किया, क्या रिसर्च किया और कैसे अपने रिसर्च के माध्यम से इन्होंने प्रूव किया कि ह्यूमंस जो हैं वही रिस्पॉन्सिबल हैं climatechange के लिए। और मुख्यतः क्योंकि इनका जो रिसर्च था वो Antarctica में था, तो हम इस वीडियो के एंड में Antarctica से रिलेटेड भी जितने भी इंपॉर्टेंट gk फैक्ट्स हैं उन सबको कवर करेंगे। currentaffairs, science और environmentandecology के पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, gk, geography, science, environmentandecology की तमाम Videos के लिए एक बार आप हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, इन साइंटिस्ट का नाम है CLAUDE LORIUS। ये हैं CLAUDE LORIUS जिनकी अभी हाल ही में 91 इयर्स की एज में मृत्यु होगी। ये एक पायनियर ग्लेशियोलॉजिस्ट हैं। ग्लेशियोलॉजिस्ट यानी जो ग्लेशियर्स वगैरह की स्टडी करते हैं। इन्होंने climatechange के ऊपर काफ़ी रिसर्च किया। मुख्यतः इनका जो रिसर्च था वो Antarctica में हुआ और इन्होंने अपने रिसर्च से ये सिद्ध किया कि Humans Beings ही रिस्पॉन्सिबल हैं ग्लोबल वार्मिंग के लिए। देखिए, लॉरियस का जन्म फ्रांस के बेसंकन में 1932 में हुआ था। 1956 में यूनिवर्सिटी के थ्रू पहली बार ये एक एक्सपीडिशन के थ्रू Antarctica में गए थे। एक्सपीडिशन का मतलब होता है अभियान, तो एक अभियान के थ्रू ये Antarctica में गए थे। अब 1956 में पहली ट्रिप में तो ऐसा सच इन्होंने कोई भी नया डिस्कवरी या ऐसा कुछ रिसर्च नहीं किया, मगर इस पहली ट्रिप में Antarctica कॉन्टिनेंट और उसकी जो मिस्ट्रीज हैं उन सब ने इन्हें काफ़ी फैसिनेट किया, काफ़ी अपनी तरफ अट्रैक्ट किया। फिर 1965 में ये एक बार पुनः Antarctica के एक एक्सपीडिशन में यानी एक अभियान में गए। यहाँ पे उन्होंने काफ़ी सिग्निफिकेंट डिस्कवरी करी। तो डिस्कवरी कैसे करी? एक बार एक शाम को ये अपने दोस्तों के साथ ग्लास ऑफ विस्की, विस्की का एक ग्लास लेके वहाँ पे बैठे हुए थे। वहाँ पे उन्होंने आइस को ड्रिल किया और जो आइस सैंपल्स थे उन्हें उन्होंने आइस क्यूब्स में बदला और उन आइस क्यूब्स को उन्होंने ग्लास ऑफ विस्की में डाला। जैसे ही उन आइस क्यूब्स को उन्होंने विस्की में डाला तो वहाँ से एयर बबल्स जो थे वो स्पार्कल करने लगे। जैसे ही वो एयर बबल्स स्पार्कल करने लगे तो उन्होंने रियलाइज़ किया कि ये जो आइस है इसमें एटमॉस्फेयर जो है वो ट्रैप्ड है, यानी कुछ इंपॉर्टेंट गैसेस जो हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑल वो ट्रैप्ड हैं, तभी ये बबल्स आए। इसके बाद से फिर उन्होंने आइस कोर्स को स्टडी किया जो कि एक टाइम कैप्सूल की तरह, एक फ्रोजन टाइम कैप्सूल की तरह एक्ट करते हैं। ये पूरी की पूरी उनकी स्टडी जो थी air bubbles trapped in the ice, ये 1987 में पब्लिश हुई। इसके माध्यम से उन्होंने बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो आइस में धीरे-धीरे करके पहले से ही ट्रैप होती रहती है, लेकिन इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के बाद से जैसे टेम्परेचर और जो ग्रीन हाउस गैसेज है वो ज़्यादा इंक्रीज हुई तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो ट्रैप होने की क्वांटिटी थी वो बढ़ने लगी और धीरे-धीरे करके जो आइस है उसमें बहुत ज़्यादा कार्बन ट्रैप होने लगी। तो ये कार्बन जो ट्रैप हो रही है, क्यों? क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है और ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ रही हैं। और क्यों बढ़ रही हैं? इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन की वजह से या उसके बाद से जो भी चेंजेस आए। तो क्योंकि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन Humans Beings के द्वारा हुआ तो यही एक कारण था कि Humans Beings की ही वजह से जो ग्लोबल वार्मिंग है और climatechange है वो हुआ है, क्योंकि अगर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन नहीं होता, उसके बाद से जो भी उसके इम्पैक्ट थे पॉजिटिव नेगेटिव वो सब नहीं होते, तो शायद टेम्परेचर इतना इंक्रीज नहीं होता, ग्रीन हाउस गैसेस की जो कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज नहीं होती। इस रिसर्च के बाद CLAUDE LORIUS पूरी दुनिया में काफ़ी फेमस हो गए। उसके बाद से अलग-अलग साइंटिस्ट ने इवन एक से डेढ़ लाख साल पुराने भी जो ग्लेशियर रिकॉर्ड्स हैं उन्हें भी स्टडी करना शुरू कर दिया। फ्रांस के सी एन आर एस, जिसकी फुल फॉर्म है national centre for scientific research, इसने भी इस बात को माना है कि इसमें कोई डाउट नहीं है कि ग्लोबल वार्मिंग जो है वो मैन मेड पॉल्यूशन की वजह से हुई है। तो इस प्रकार से इन्होंने इस बात को सिद्ध किया कि Humans Beings जो हैं वही रिस्पॉन्सिबल हैं climatechange के लिए, ग्लोबल वार्मिंग के लिए। इसके बाद से फिर लॉरियस जो थे वो क्लाइमेट एक्शन के एक बहुत बड़े कैंपेनर बन गए। उन्होंने बहुत ज़्यादा कैंपेन्स करी climatechange को मिटिगेट करने के लिए और गवर्नमेंट्स को अकाउंटेबल ठहराया जाए, कैसे ठहराया जाए, कैसे जनता को जागरूक किया जाए कि climate change is a reality और इसके लिए हमें कुछ ना कुछ करना ज़रूरी है। 1988 में जो यूनाइटेड नेशन का इंटरगवर्नमेंटल पैनल था ऑन climatechange, उसके भी इनॉग्रल एक्सपर्ट्स में से ये एक थे। 2002 में सी एन आर एस, जिसकी फुल फॉर्म मैंने आपको बताई national centre for scientific research, इसने उन्हें और उनके एक दोस्त जीन जॉजल को अवार्ड भी किया उनके रिसर्च के लिए। अब इनका पूरा का पूरा जो रिसर्च था वो अंटार्कटिका में था और मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से इन्होंने अंटार्कटिका में विस्की पीते पीते आइस को ड्रिल किया, फिर उसके क्यूब्स बनाए, जैसे उन्होंने उसमें विस्की में डाले तो बबल्स आने लगे और फिर पूरा का पूरा ये रिसर्च शुरू हुआ। तो अब ये पूरा रिसर्च जो है ये अंटार्कटिका से शुरू हुआ और अंटार्कटिका में ही आगे का इन्होंने जितना भी रिसर्च है वो किया। तो हम देख लेते हैं अंटार्कटिका से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके एग्जामिनेशन के लिए और स्टैटिक gk पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देखिए ये है अंटार्कटिका, ये कुछ इस प्रकार से दिखता है। अंटार्कटिका का 98% जो एरिया है वो हमेशा परमानेंटली स्नो से कवर रहता है। एवरेज थिकनेस जो है आइस शीट्स की वो टू टू फाइव किलोमीटर है। थिकनेस की बात हो रही है तो यानी ये जो इतनी थिकनेस है, इतनी थिकनेस जो है ये टू टू फाइव किलोमीटर की थिकनेस है, तो ये बहुत बड़ी थिकनेस होती है। मतलब इतना बड़ा आप डिस्टेंस देख लो दो से पाँच किलोमीटर, तो उतने बड़ी थिकनेस अंटार्कटिका में जो आइस शीट है उनकी देखने को मिलती है। अंटार्कटिका में आपको कोई भी कोस्टल प्लेन देखने को नहीं मिलता है। ज़्यादा से ज़्यादा समर्स की अगर हम बात करें तो दो परसेंट का एरिया है अंटार्कटिका का जो आइस फ्री हो सकता है, वो भी कब? समर्स में। तो समर्स में भी अंटार्कटिका का सिर्फ दो परसेंट हिस्सा है जो आइस फ्री होता है, बाकी तो तुम भूल ही जाओ। अंटार्कटिका में एक पाल्मर पेनिनसुला मिलता है, वो कुछ एक्सटेंट तक, कुछ हद तक आइस फ्री माना जाता है। अंटार्कटिका को हम डायनेमिक और एक्टिव कॉन्टिनेंट भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ही सीजन बदलता है वैसे अंटार्कटिका भी अपना शेप को चेंज करता है, बदलता है। वीडा नाम का एक सलाइन लेक है जो अंटार्कटिका में पाया जाता है, ये है वीडा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि वीडा जो सलाइन लेक है ये कहाँ पाया जाता है, तो ये अंटार्कटिका में पाया जाता है। हमने बात करी सलाइन लेक की, तो ये कितना सलाइन है, इसका कंपैरिजन डेड सी के साथ किया जाता है कि विदा की जो सैलिनिटी है वो डेड सी के बराबर है, तो ये काफ़ी ज़्यादा सलाइन है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि डेड सी किस देश में पाई जाती है।
क्वीन मॉड रेंज, ये एक रेंज है जो कि अंटार्कटिका कंटिनेंट को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये जो रेंज है यहाँ पे एक्सटेंसिवली कोल रिजर्व्स पाए जाते हैं, बहुत ज़्यादा कोल रिजर्व्स इस रेंज में पाए जाते हैं। माउंट विंसव मैसिव ये हाईएस्ट पीक है अंटार्कटिका का, वेरी इंपॉर्टेंट। इससे सवाल आया भी है कि माउंट विंसव मैसिव निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा कॉन्टिनेंट है जिसकी हाईएस्ट पीक है, तो अंटार्कटिका की है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। माउंट एरेबस ये ओनली एक्टिव वोल्केनो है जो अंटार्कटिका में पाया जाता है। 22 मार्च से 23 सितंबर तक सन बिल्कुल भी विजिबल नहीं होता है, यानी दिन रात जब भी जाओ अंधेरा ही अंधेरा होगा। और 24 सितंबर से 21 मार्च तक का जो समय है उसमें जो आपको सन वो कभी गायब होता नहीं दिखेगा, यानी दिन रात जब भी जाओ वहाँ पे दिन ही दिन होगा। तो 22 मार्च से 23 मार्च तक सन दिखता ही नहीं है और 24 मार्च से लेकर 21 मार्च तक जो सन है वो सेट ही नहीं होता है, यानी कि सूर्य अस्त ही नहीं होता है। अगर हम वेजिटेशन की बात करें तो लाइकन और मोस, ये दो मेन वेजिटेशन है इस कॉन्टिनेंट की, ये है लाइकन, ये है मोस। तो ये दो मुख्य वेजिटेशन हैं जो आपको अंटार्कटिका में देखने को मिलेंगी। पेंगुइन जो फ्लाइटलेस बर्ड है वो इस कंटिनेंट में पाया जाता है, ये बहुत ही फेमस है, आपने सुना ही होगा। क्रिल नाम की एक फ़िश है जो भी अंटार्कटिका में बहुत पाई जाती है, बाकी फिशेज भी पाई जाती हैं लेकिन क्रिल नाम की जो फ़िश है वो भी पाई जाती है। ये फ़िश हमेशा ग्रुप में रहती है, उस ग्रुप को शॉल्स बोलते हैं, तो ये है शॉल्स। ये क्रिल फिश ही होती है लेकिन जब ये ग्रुप में रहती है तो उसे शॉल्स बोलते हैं, उस ग्रुप को शॉल्स बोलते हैं। मिनरल रिजर्व्स की बात करें तो gold, silver, copper, coal, manganese, uranium, platinum, chromium etcetera, ये सारे के सारे मिनरल्स हैं जो अभी तक अंटार्कटिका में डिस्कवर हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कभी भी कमर्शियली इसे एक्सप्लॉइट नहीं किया गया। अब इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है कि अंटार्कटिका में किसी भी एक देश का कोई भी एरिया नहीं है, यानी ऐसा कोई एरिया नहीं है जो कोई एक भी देश ओन करता है, तो इसलिए यहाँ पे जितने भी मिनरल रिजर्व्स हैं उन्हें कभी भी अभी तक कमर्शियली एक्सप्लॉइट नहीं किया गया है। इसी कॉन्टिनेंट को कंटिनेंट डेडिकेटेड टू science भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग देशों से बहुत से साइंटिस्ट हैं जो कुछ ना कुछ रिसर्च एक्टिविटीज़ अपने करते रहते हैं। 1984 में इंडिया ने अपना पहला सेंटर अंटार्कटिका में एस्टैब्लिश किया था जिसका नाम था दक्षिण गंगोत्री। क्यों एस्टैब्लिश किया गया था? environment के स्ट्रक्चर को, क्लाइमेट को, फोसिल्स को, इसके साथ साथ वहाँ पे मिनरल्स और वेजिटेशन, इन सबको स्टडी करने के लिए। हालांकि आज के समय अगर हम बात करें तो ये कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो चुका है। उसके बाद दिसंबर 1987 में एक बार पुनः इंडिया ने अपना एक रिसर्च सेंटर जिसका नाम है मैत्री, उसे इस्टेब्लिश किया एनवायरमेंटल science, जियोलॉजी और फिजियोलॉजी के ऊपर अपना रिसर्च करने के लिए। और फिर 18 मार्च 2012 को इंडिया ने अपना तीसरा रिसर्च सेंटर जिसका नाम है भारती, उसे इस्टेब्लिश किया लार्समन हिल नाम की एक जगह है अंटार्कटिका में, वहाँ पे। क्यों? ओशनोग्राफी और जो कंटिनेंटल ब्रेकअप का फिनोमिना है उसे स्टडी करने के लिए। कंटिनेंटल ब्रेकअप आपने सुना होगा, कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी CDT, मैंने इसको एक अलग वीडियो में कवर किया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए इंडियन Geography में, वहाँ पर आपको Geography की काफ़ी Videos मिलेंगी जहाँ पर आपको CDT, continental drift theory और बाकी जो भी इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं वो सारी भी मैंने एनिमेशन के माध्यम से कवर की हैं, तो वो सारी आपको वहाँ मिल जाएंगी। उसमें हमने इस पूरे के पूरे टॉपिक को अच्छे से कवर किया है।
तो ये था Antarctica से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और उसके साथ साथ CLAUDE LORIUS का कंट्रीब्यूशन जो उन्होंने अपनी लाइफ में रिसर्च किया climatechange को समझने के लिए और जिसके माध्यम से उन्होंने ये सिद्ध किया कि ये ह्यूमन बीइंग ही हैं जो climatechange के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। climatechange असल में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इशू है। climatechange की वजह से फ्लैश फ्लड्स देखने को मिल रहे हैं, क्लाउड बर्स्ट देखने को मिल रहे हैं। इसके साथ साथ वहाँ पे एटमॉस्फेरिक रिवर्स जो हैं वो भी climatechange की वजह से अपना बड़ा भयानक भयावह रूप ले रही हैं, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है क्योंकि उसकी वजह से बहुत ज़्यादा फ्लड्स हमें देखने को मिल रहे हैं। आर्कटिक एम्पलीफिकेशन के पीछे भी climatechange का एक बहुत बड़ा रीज़न बताया जा रहा है। इन सारे के सारे टॉपिक्स को हमने अच्छे से अलग Videos में कवर किया है। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए इंडियन Geography या फिर environmentandecology, वहाँ पे आपको flash floods, cloud burst, atmospheric rivers और जो आर्कटिक एम्पलीफिकेशन है उन सारों के टॉपिक्स, उन सारे के वीडियो जो हैं वो मिल जाएंगे, जहाँ पे हमने विस्तार से इन चीज़ों को कवर किया है और हमने समझाया है कि कैसे climatechange इन सारों को बढ़ावा दे रहा है, कैसे climatechange की वजह से ये सारी की सारी चीज़ें हो रही हैं और बहुत ही तीव्र और बहुत ही भयानक रूप से ये जो है ये तबाही देश के या दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में कर रही हैं। Politics, economy, gk, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और gk currentaffairs की ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.